चर्चा कर रहा हैं शेख कमलेश पार्टीदार साथ से जो मुख्य नगरपाली का अधिकारी हैं नगरपाली का परिश्यत हर्दा में और सेसी टीवी केमरे जो नगरपाली का परिश्यत हर्दा ने हर्दा के कहीं इस्थानों पर लगवाए हैं उन्हीं के संबन में जानकारी चाह रहा हैं पताएं कितने केमरे हैं रदा नगरपली के रूप में हरदा शहर के चोक चुरहओ अब यह शो रहे हैं तो फर हमारे लगभग 65 केमरे बलगवाए गए को पर पिर नगरपली के मुद से और उसकी वजह से पुलिस भी परिशान होती थी, लोग भी परिशान होते थे, ये केमरे जो हैं आपने फिर से शुरू करवा हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत सादुवार, पूरे हर्दानगर की ओर से, और क्या इनकी आपरेटिंग कहां से होगी? नगरपली का परिशत द्वारा ही इनका संचलन किया जा रहा है, जैसे कि आपने बताया था कि विगत कुछ समय से कुछ दिक्कतों के करण नहीं संचलन हो परा था, लेकिन विगत कुछ महां से लगातार, इसका संचलन संधारन हो रहा है, और मैं आशोशत करना चाओंगा कि ये प्रक्रिया बड़ी रहेगी और नागरिकों को और पुलीस को इसे केमरों से सहीयोगी प्राप्त होगा, जैसा कि हमने ASP हरदास से भी बात की थी, तो उन्होंने कहा था कि नगरपालिक्तार के जो केमरे हैं, वो पुलीस प्राशासन हैंड़ोवर करेगा, तो ऐसी कोई आपके पास में प्लानिंग है क्या? तो है, नगरपालिका ही कर रही है, और परिशत के नेड़ने के उपरांद ही, जो कुछ भी होगा, वो होगा, और शेहर तो आपने पूरा देख लिया होगा, क्या कुछ शेहर में क्या कमियां आपको महसूस होई? यह लगातार मैं भ्रमन भी कर रहा हूँ, अभी आगावी चुनाव भी है, उस दुरस्टी से भी लगातार भ्रमन हो रहा है, और जो कमियां नजर आ रही है मुझे, नगरपाली का इस तरह से हम जो भी कमियां है, वो हम पूरी करने की कोशिश करेंगे, उससे ठीक रहेंग की पोस्ट पर हर्दा यानि रिदे नगर में पोस्टेड है, धन्यवाद साब आपका, जी आपका भी धन्यवाद,